Hello everyone, very good evening. This is Lokesh sir. Welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. And आज हम टॉपिक स्टार्ट कर रहे हैं एकदम बेसिक से। तो अब ये थोड़ी क्लासेस को मैंने बिल्कुल आपके लेवल पे स्टार्ट करने का आज से निर्णय लिया है। और आज की टॉपिक है भाई साहब Permutation and Combination। तो कॉपी में हेडिंग बना लीजिए, Permutation and Combination। ओके, तो जिसे हिंदी में क्या बोलते हैं, इसे हिंदी में बोलते हैं kramchay तथा sanchay, kramchay व sanchay। ठीक है, तो आज की जो क्लास का लेवल है, class 11th हो गया, एनडीए हो गया, ओके, और इसके बाद आपका जेई हो गया, केवीएस और एनवीएस लेवल का एग्ज़ाम के इसके तरीके से हम इससे आज के टॉपिक को कंप्लीट करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को। ये फाइल मैंने आपको पहले ही भेज दी है, I hope आपने इसको अभी तक डाउनलोड कर लिया होगा। और इसके बाद हम चलते हैं सीधे-सीधे चैप्टर के अंदर। चैप्टर के एंड में ये सारी की सारी प्रोसेस आपको करवाई जाएगी। बच्चों, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि यहाँ पर आपको चैप्टर की बेसिक नॉलेज है। जिन बच्चों को बेसिक नॉलेज नहीं है वो थोड़ा सा मेरे से पूछ लीजिएगा, तो मैं उनको यहाँ पर एक्सप्लेन कर दूंगा। हम mainly question and answer discuss करेंगे। जहाँ पर नए कंसेप्ट आएंगे, स्पेशली कॉम्पिटेटिव एग्जाम वाले, वहाँ पर उसको हम थोड़ा सा टाइम दे करके पढ़ेंगे। बाकी जो क्वेश्चन है उनको ज़्यादा समय ख़राब नहीं करेंगे, उनको हम सिंपली, अ, जल्दी जल्दी से कंप्लीट करेंगे। यहाँ पे आइए, तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए बच्चों, यदि आपके पास one upon factorial six plus one upon factorial seven plus x upon factorial eight दिया गया है तो एक्स का मान ज्ञात करना है। सो सिंपल क्या है, देखिए one upon factorial six common ले लीजिए, six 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 factorial cancel हो जाएगा और इसको सॉल्व करके आप एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे। बोलिए क्लियर है सभी को, एनी प्रॉब्लम? बोलिए बच्चों, बताइए क्लियर है सभी को, किस पूछना तो नहीं है इसमें? स्क्रीनशॉट लेते जाइए, बिल्कुल तेजी के साथ कंप्लीट करना हम लोग को टॉपिक। और यदि किसी को कहीं पे समझ में नहीं आ रहा है, माइक ऑन करके बोलिए आपको, मैं वहां पर आपको सोल्यूशन एक्सप्लेन कर दूंगा। डन?
Yes sir.
Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। यदि किसी पाठशाला के प्रत्येक, अ, कार्य दिवस में कुल छह पीरियड हैं, पांच विषयों को कितने प्रकार से व्यवस्थित किया जाता है कि कम से कम एक पीरियड अवश्य आए? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए कह रहा है कि भाई किसी कार्य दिवस में छह पीरियड हैं, यस, तो देखिए एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच और छः। तो कहना है इनका कि किसी पाठशाला में कुल छः पीरियड हैं और पांच विषय पढ़ाए जाने हैं, तो पांच विषय में शुरू के पांच पीरियड में तो वो पांच के पांच विषय लग जाएंगे। ओके, शुरू के पांच पीरियड में वो पांच के पांचों विषय लग जाएंगे, मतलब कोई भी पांच पी-, पांच पीरियड जो हैं उनमें पांच विषय आ जाएंगे। तो शुरू के पांच जगह कितने तरीके से भरेंगे? शुरू के पांच जगह में आंसर आएगा फाइव पी फाइव, मतलब पांच क्लासेस में पांच विषयों का Permutation यानी कि kramchay. अब उसके बाद एक पीरियड खाली बच चुका है, तो एक पीरियड जो खाली बच चुका है उसमें कितने पीरियड आएंगे, कितने विषय आएंगे? भाई इसके लिए कितनी चॉइस है? इसके लिए पांच चॉइस है, क्योंकि पांच में से कोई भी विषय आ सकता है। तो आंसर कितना हो जाएगा? आंसर हो जाएगा five P five multiply by, एक मिनट, पीरियड की संख्या छः है और टोटल यहाँ पर कितने हैं? फाइव पी फाइव नहीं आ रहा है, इसमें सिक्स पी फाइव दिया जा रहा है। एक मिनट, फाइव पी फाइव जो है <clears throat> छः पीरियड है और पांच विषय हैं, तो पहले में कोई भी विषय आ सकता है, छः में से पाँच को सेलेक्ट करना है, ओके, और एक पीरियड शेष है। यहाँ पर मैंने ये गलती कर दी है, यहाँ पर मैंने मान लिया कि लास्ट वाला पीरियड शेष है, मगर उन लोगों ने ये नहीं बताया है कि कौन सा पीरियड शेष है, ये नहीं बताया है। देखिए तो इस क्वेश्चन का यदि मैं आंसर अपने तरीके से निकाल रहा था तो आंसर कितना आ रहा था, five P five multiply by fact multiply by five, जो कि गलत हो रहा था। ओके, तो इसका सही आंसर क्या होगा? देखिए ये क्वेश्चन अपने आप में बहुत अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि ये मुझसे गलत हो रहा है, मतलब इसमें गलती होने के आपके चांसेस तो और ज़्यादा बढ़ जाएंगे। तो इसमें कैसे करना पड़ेगा ये आपको ये समझो आप। भाई शुरू के छः, कोई भी छः पीरियड हैं और सब्जेक्ट कितने हैं, पाँच, तो छः पीरियड में पांच विषयों का समायोजन कैसे करोगे? Six P five, okay, six P five. अब इतना समायोजन करने के बाद भी एक पीरियड बच चुका है, तो उस एक पीरियड के लिए कितने सब्जेक्ट खाली हैं, पाँच। तो आंसर कितना हो जाएगा, six P five into five, मतलब सात सौ बीस गुणे पाँच। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ बच्चों, क्लियर है? देखिए एक बार इसको फिर से रिकॉल करता हूँ। कह रहा है कि किसी पाठशाला के कार्य दिवस में कुल छः पीरियड हैं, तो भाई छः पीरियड यदि हैं तो छः पीरियड में कितने टीचर, पांच सब्जेक्ट हैं, तो छः पीरियड में पांच सब्जेक्ट कितने तरीके से आएंगे, सिक्स पी फाइव। मतलब मान लो यहाँ पर कुछ पढ़ा दिया गया, यहाँ पर कुछ पढ़ा दिया, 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 पाँच के पांच विषय हैं, छः पीरियड में से पांच सब्जेक्ट पढ़ाए गए, कितने तरीकों से, सात सौ बीस तरीकों से। अब इसके बाद भी एक एक क्लास तो बच गई ना, तो एक क्लास में कितने चॉइस हो सकती हैं, पांच सब्जेक्ट की, तो आंसर हो गया सात सौ बीस गुणे पाँच। चलिए अगला क्वेश्चन है N C nine equal to N C eight, तो एन सी सत्रह का मान ज्ञात करना है। कैसे करेंगे, बहुत ही सिंपल है।
N C nine equal to N C eight, लो तो मैं सरल तरीके से बताता हूँ, N C nine equal to N C eight है तो सबसे पहले एन का मान निकालो। तो मैंने बताया था आपको कि अगर N C A equal to N C B होता है तो एन का मान कितना होता है, ए प्लस बी। तो यहाँ पे एन का मान कितना हो जाएगा, नौ प्लस आठ यानी कि सत्रह। और आपको किसका मान चाहिए है, एन सी सत्रह का। तो एन सी सत्रह बराबर हो जाएगा एन का मान सत्रह सी सत्रह, आंसर कितना होगा एक। तो सत्रह सी सत्रह का मान कितना आएगा, एक आएगा। डन। तो आंसर हो गया सत्रह सी सत्रह का मान एक। चलिए अगला क्वेश्चन है N minus one P three. P D F आप लोग को ग्रुप में भेजा जा चुका है, जो लोग पीडीएफ ओपन करना चाहें वो ओपन करके भी देख सकते हैं। ये पीडीएफ आपको स्कूल ग्रुप में भेज दिया गया है। N minus one P three oblique upon N P four equal to one ratio nine है, तो एन का मान ज्ञात करना है। तो सो सिंपल बच्चों, इसमें कुछ नहीं है, आप अनुपात कर दीजिए, इसका एन का मान आ जाएगा, कुछ ज़्यादा इसमें मुश्किल नहीं है। ठीक, अगला question N P four upon N minus one P four बराबर पाँच बटे तीन, तो एन का मान ज्ञात कीजिए। इसमें भी कोई मुश्किल नहीं है, बड़े आराम से ये सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला देखिए, twelve P four equal to तेरह सौ बीस है, तो आर का मान ज्ञात कीजिए। Twelve P four equal to कितना है, तेरह सौ बीस, तो आर का मान ज्ञात करना है। तो कैसे करेंगे देखिए, twelve P four equal to तेरह सौ बीस, तो factorial twelve upon factorial twelve minus R equal to तेरह सौ बीस, twelve minus R equal to बारह बटे तेरह सौ बीस हो जाएगा। ओके, और यहाँ पे बारह बटे तेरह सौ बीस करने के बाद बारह को मैं क्या लिख सकता हूँ, बारह को लिख सकता हूँ बारह गुणे ग्यारह गुणे दस गुणे फैक्टोरियल नौ बराबर तेरह सौ बीस। ओके, और तेरह सौ बीस कितना होता है, बारह गुणे ग्यारह गुणे दस, तो ये कैंसिल हो गया इससे, बारह गुणे ग्यारह गुणे दस से। तो यहाँ पे क्या चल रहा था, यहाँ चल रहा था बारह माइनस are, तो बारह माइनस are का मान किसके इक्वल आ गया, फैक्टोरियल नौ के इक्वल आ चुका है। तो बारह माइनस are बराबर नौ, आर बराबर कितना, तीन। जो भी क्वेश्चन में डाउट हो प्लीज़ रोक करके पूछिएगा वहाँ पे, ये जिम्मेदारी आपकी है। अगला क्वेश्चन है two N C three upon N C three equal to eleven ratio one, तो एन का मान ज्ञात करना है। तो आपको सिंपली इसको हल कर लेना है और एन का मान इसका ज्ञात कर लेंगे। एन का मान कितना आ जाएगा, छः आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखिए, कह रहा है आर का मान ज्ञात कीजिए अगर five P R equal to two time six P R minus one, तो इसको हल कर लीजिए, five P R equal to two time six P R minus one, एक वर्ग समीकरण आर की फॉर्म में बन जाएगी और इसको हल करके आर का मान कितना आ रहा है, थ्री आ रहा है। तो ये भी कोई ज़्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है। Five P R equal to six time of P R minus one, okay कैसे सॉल्व करेंगे देखिए, five P R equal to six time of P R minus one, दोनों तरफ इसके एक्सपेंशन को खोल दीजिए, आर का मान हल कर लीजिए, आर का मान कितना आ गया है, चार और नौ, और देखिए भाई साहब चार और नौ दो चीज़ें आई हैं, चार और नौ, तो आर का मान नौ नहीं हो सकता है। क्यों? क्योंकि देखिए फोर पी आर है क्वेश्चन में, और आर कभी भी इससे ज़्यादा नहीं हो सकता है। तो आर की वैल्यू जो है नौ संभव नहीं है, तो करेक्ट आंसर आर का कितना होगा, फोर। तो ये आंसर आएगा फोर। इन चीज़ों को ध्यान में रखना पड़ता है जब ये आप क्वेश्चन करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कैसे करना है। अगला क्वेश्चन है N C R upon N minus N C R minus one equal to N minus R plus one upon R. Okay, तो दोनों को सॉल्व कर दीजिए सिंपली और काटा कुटी कर दीजिए और आपके पास आ जाएगा N minus R plus one upon R. ये इंपॉर्टेंट रिजल्ट भी है, आपको काम में आता है डायरेक्टली, इसको <clears throat> कई जगह ये यूज़ भी होता है, तो इसको नोट कर लीजिए एक बार, दो मिनट इसको टाइम दीजिए सॉल्व करने का। N C R upon N C R minus one equal to N minus R plus one upon R. ये डायरेक्ट रिजल्ट आपके काम का भी है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ये डायरेक्ट रिजल्ट आता है। चलिए question number nine done. Question number ten, बहुत बढ़िया क्वेश्चन। छह फूलों की माला में से कितनी विधियों से गूंथा जा सकता है? देखिए भाई, छह फूलों की माला में से कह रहा है कि आप इसको कितनी विधि से छह फूलों की माला गूंथ सकते हैं। तो ये देखो, फूलों की माला जो होती है आप उसको पलट देने पर भी कोई फर्क नहीं आता है। जैसे मान लो ये लाल रंग की माला है, छह फूलों की एक माला है, मान लो ये लाल रंग की एक माला है, यहाँ पे गुलाब है और इसके आगे ये लाल रंग का गुलाब था, इसको रेड कर लो, और ये येलो कलर का गुलाब है, इसको फूल को ऐसे आप छह कलर की माला बनाएंगे, ठीक है, छह कलर की माला। अब इस माला को आप इधर से पलट करके उल्टे तरफ से भी देखोगे तो आपको माला उसी तरीके की दिखाई देगी, मतलब कोई नई माला नहीं बन जाएगी, वही माला आपको दिखाई देगी पलटने पर भी। तो अगर पलटने पर कोई फर्क नहीं आता है तो बनने वाले क्रमचयों की संख्या का फॉर्मूला लिख लो। kramchay बराबर होता है, इसको बोलते हैं साइक्लिक kramchay, चक्रीय kramchay, equal to one upon two factorial N minus one. ये फार्मूला अब तक आपको बताया नहीं गया है, नोट कर लें। One upon two factorial N minus one, one upon two factorial N minus one, ये चक्रीय kramchay का फॉर्मूला होता है, ठीक है ना। कब? जब पलटने पर कोई फर्क ना आ जाए, जब पलटने पर कोई फर्क ना आए तो चक्रीय kramchay का फॉर्मूला नोट कर लो। कोई दिक्कत हो किसी को तो बताओ भाई।
कल थोड़ा मैंने ट्वेल्थ क्लास की चीज़ें पढ़ा दी थी तो एलेवेंथ क्लास के बच्चे बोर हो गए थे, मेरे को ये समझ में आ गया था। बट अब हम अपन एलेवेंथ का स्टार्ट करेंगे तो एलेवेंथ ही लेके चलेंगे, ट्वेल्थ का कराएंगे तो ट्वेल्थ ही लेके चलेंगे, नहीं तो उसमें गड़बड़ हो जाती है। चलो खैर एनीवे, सौ और एक हज़ार के बीच कितनी संख्याएं इतने से बनाई जा सकती हैं कि अंकों की पुनरावृत्ति ना हो? लो भाई, तो सौ और एक हज़ार के बीच जो टोटल संख्याएं होती हैं वो कितने अंकों की होंगी? तीन अंकों की, एक दो तीन। ओके, अब कह रहा ऐसी कितनी संख्याएं बनाई जा सकती हैं जिसमें अंकों की पुनरावृत्ति ना हो। तो देखो भैया, पहले अंक के लिए, पहले प्लेस के लिए कितने अंक आएंगे? एक आएगा, दो आएगा, तीन आएगा, चार आएगा, पाँच आएगा, मतलब इस अंक के लिए पाँच दावेदार। अब आप कहोगे क्यों? क्योंकि जीरो अगर आ गया पहले प्लेस में तो जीरो के आने से जो संख्या हो जाएगी दो अंक की हो जाएगी, बट हमको कितना बोला गया? तीन अंकों की। तो तीन अंकों की संख्या के लिए पहले प्लेस में पाँच अंक, फिर यहाँ पे कितने अंक होंगे? पाँच अंक, क्योंकि जीरो शामिल हो गया। फिर यहाँ पे कितने अंक होंगे? चार अंक। ओके, तो आंसर कितना हो गया? इसका आंसर हो गया पाँच गुणे पाँच गुणे चार बराबर कितना हो गया? सौ। तो इसका आंसर कितना हो गया? सौ। पूछिए, किसी को कोई डाउट है क्या? अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन कह रहा है इक्वेशन शब्द से बनने वाले अक्षरों में से प्रत्येक को तथता केवल एक बार प्रयोग या करने पर पूर्ण अर्थहीन या अनर्थ, अर्थ, अर्थहीन और अर्थपूर्ण शब्द। तो बहुत ही सिंपल है भाई, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ शब्दों का उपयोग करना है। बनने वाले कुल शब्द कितने होंगे? Eight P eight. So simple, eight P eight. Yes, तो ये आंसर आ जाएगा इसका एट पी एट। अगला, पांच लड़के और चार लड़कियों में से तीन लड़के और तीन लड़कियों की टीम बनाने के लिए कितने तरीके हैं? बहुत ही सिंपल है, पांच लड़कों में से तीन लड़के सिलेक्ट करना है तो फाइव सी थ्री, और चार लड़कियों में से तीन लड़की सिलेक्ट करना है तो फोर सी थ्री। आंसर बना दीजिए five C three into four C three. चलिए ये तो हो गया ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है भाई, नौ लड़के और चार लड़कियों में से सात सदस्यों की एक सीमित बनानी है, या कितने प्रकार से बनाई जा सकती है? तीन लड़कियां हैं, न्यूनतम तीन लड़कियां हैं, अधिकतम तीन लड़कियां हैं। तो देखिए पहला है तीन लड़कियां हैं, तो चार में से तीन लड़कियां फोर सी थ्री, तो लड़के कितने बचेंगे? नौ में से चार लेने पड़ेंगे, क्योंकि तीन लड़कियां हैं तो चार लड़के लेने पड़ेंगे। तो चार में से तीन लड़कियां फोर सी थ्री, और लड़के कितने हैं टोटल? लड़के हैं टोटल नौ, तो नौ में से हमको लेने पड़ेंगे चार लड़के। चलिए अगला है, कम से कम तीन लड़कियां हैं, कम से कम तीन, तो तीन गर्ल्स हैं और कितने की टीम बनानी है? सात की। तो तीन गर्ल्स अगर अपन लेते हैं तो अपन को चार कितने लेने पड़ेंगे? बॉयज़। ये पहला केस।
दूसरा केस होगा, अगर आप चार गर्ल्स लेते हो तो आप तीन बॉयज़ लोगे, ओके? चार गर्ल्स हैं, तीन बॉयज़। अब इससे ज़्यादा बढ़ नहीं सकते हो क्योंकि लड़कियाँ ही चार हैं, तो चार में से चार लड़के ले ली। अब बना लीजिए तो क्या हो जाएगा भाई साहब बनने वाले केस, फोर सी थ्री, नौ में से तीन, चार में से देखिए यहाँ पर आपको तीन लड़कियाँ लेनी है, तो four C three, okay, and nine C four and four C four into nine C three. तो ये केसेस पूरे हो चुके। सेकेंड थर्ड केस पे आते हैं, अधिकतम तीन लड़कियाँ, मतलब आपको मैक्सिमम तीन लड़कियाँ लेनी है। मतलब पहला केस हो सकता है आपके पास में कोई भी लड़की ना लो, मतलब जीरो गर्ल्स। जिस समय जीरो गर्ल्स होंगी उस समय बॉयज़ कितने होंगे, उस समय बॉयज़ आपको लेने पड़ेंगे सात बॉयज़, क्योंकि टीम कितने की है, सात की है। अगला केस होगा अगर आप एक लड़की लोगे तो आपको छह लड़के लेने पड़ेंगे। अगर आप दो गर्ल्स लोगे तो आपको पाँच बॉयज़ लेने पड़ेंगे। अगर आप थ्री गर्ल्स लेते हैं तो आपको यहाँ पे फोर बॉयज़ लेने पड़ेंगे। और आप फोर गर्ल्स अगर लेते हैं तो आपको थ्री बॉयज़ लेने पड़ेंगे। बट नहीं ले सकते हो क्योंकि कहा गया अधिकतम तीन लड़कियाँ हैं, तो मतलब या तो कोई लड़की ना हो ज़ीरो, या एक लड़की, या दो लड़की, या तीन लड़की। तो इस तरीके से ये केस बनेंगे। अब इनके लिए आप Permutations लिख दो, सॉरी सारे वो लिख दो, तो क्या हो जाएगा, पहला जीरो गर्ल्स, तो फोर सी जीरो, चार में से जीरो लड़की, और लड़के कितने सेवन, तो लड़कियाँ टोटल चार हैं और लड़के कितने हैं टोटल नौ, मतलब लड़कियों का चुनाव चार में से होना है और लड़कों का चुनाव नौ में से होना था। Four C zero into nine C seven plus four C one into nine C six plus four C two into nine C five and last क्या होगा, four C three into nine C four. बस इसको सॉल्व करके आंसर लिख दीजिए, ये आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है भाई सभी को? बादल क्लियर है? गीतांजलि?
Yes sir.
Okay, नाम पूछने के बाद बोलना पड़ता है कि क्लियर है। हाँ वैसे बोलो ना, समझ में आया है तो। चलिए नेक्स्ट देखिए, अगला क्वेश्चन बहुत अच्छा है और ये आप लोगों से बहुत सारे बच्चों से बनता भी नहीं होगा। क्वेश्चन कह रहा इलाहाबाद शब्दों के कितने अक्षरों में से भिन्न भिन्न शब्द बनाए जा सकते हैं, इनमें से कितने शब्दों में स्वर सम, स्वर जो है सम स्थानों पर आएँगे। ठीक, कह रहा है इलाहाबाद शब्द के कितने अक्षरों में से भिन्न भिन्न शब्द बनाए जा सकते हैं। तो सबसे पहले हमको बताना है कि भिन्न भिन्न शब्द कितने होंगे। तो टोटल अक्षर काउंट कर लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो नौ अक्षर हैं। अब नौ अक्षर में जो सेम आ रहा है, कौन कौन आ रहा है, ए एक बार, ए दो बार, ए तीन बार, ए चार बार, और एल आ रहा है दो बार। तो भाई जो टोटल अक्षर बनेंगे इसका यूज़ करके वो कितने होंगे, फैक्टोरियल नौ, नीचे फैक्टोरियल चार, फैक्टोरियल दो, आंसर कितना आ गया सात हज़ार पाँच सौ साठ।
अब कह रहा है कि इनमें से कितने शब्द में स्वर सम स्थानों पे आएंगे, ठीक ना। आपको कह रहा है कि इनमें से कितने शब्द ऐसे बनेंगे जिनमें से स्वर जो हैं सम स्थानों पे आएंगे। तो टोटल आपके पास कितने शब्द हैं? नौ। ये लो भाई, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ और ये हो गए नौ। और नौ में जो सम स्थान है वो कौन कौन से हैं? ये दो वाला, ये चार वाला, ये छः वाला, ये आठ वाला। मतलब आपके पास टोटल जो है चार सम स्थान है। ओके, ये वाला है, दूसरा, चौथा, छठवां, आठवां। टोटल आपके पास जो है चार सम स्थान है। जी हाँ, और आपके पास विषम स्थान पांच है। और आपके पास सम कौन कौन से हैं? देखो भाई साहब, तो सॉरी, आपके पास स्वर कौन कौन से हैं? तो चार तो आपके पास ए है, और कौन है भाई? A double L A H A B A D, ठीक है। तो चार आपके पास ए है, मतलब चारों स्थानों पर कौन कब्जा जमा लेगा? ए। तो ए ए यहाँ भर दीजिए। चारों स्थानों पर स्वर आ गए और चारों क्या आ गए हैं? चारों ए ए आ चुके हैं। तो चार ए यहाँ पर आ चुके हैं। चारों स्थानों पर स्वर भर दीजिए। तो स्वर भरने के तरीके कितने हो गए? एक। स्वर भरने के कितने तरीके हो गए? एक तरीके। मल्टीप्लाई बाई, अब जगह कितनी बची? एक दो तीन चार पाँच। इन पांच स्थानों पे व्यंजन भरे जाएंगे। कितने तरीके से? फाइव पी फाइव तरीके से, फाइव पी फाइव। और जिसमें से दो व्यंजन रिपीट हो रहे हैं एल एल, तो उनके लिए यहाँ पे क्या आएगा? फैक्टोरियल टू। तो आंसर कितना आ जाएगा? आंसर आएगा फाइव पी फाइव, मतलब factorial five upon factorial two. बताइए कोई डाउट हो किसी को तो प्लीज़ पूछिए।
सर एक बार और बता दीजिए।
एक बार और बता दूं, ठीक है। देखिए आपके पास में यहाँ पर इलाहाबाद शब्द दिया गया है। इलाहाबाद शब्द में कह रहा है कितने शब्द बन सकते हैं, ठीक ना। इलाहाबाद शब्द में आपके पास कह रहा है कितने नए शब्द बन सकते हैं। तो पहले टोटल अक्षरों को गिन लो श्रद्धा, यहाँ पे टोटल अक्षरों को गिन लीजिए। टोटल अक्षर कितने हैं बेटा? नौ। तो नौ अक्षर नौ जगह कितने तरीके से परमुटेट करेंगे? नाइन पी नाइन, मतलब नौ जगह हैं और नौ अक्षर हैं, तो नौ अक्षर में नौ जग, नौ जगहों पर कितने तरीके से आ सकते हैं? नाइन पी नाइन तरीके से। और उसके बाद जो रिपीट हो रहे हैं उनका रिपीटेशन का इफेक्ट हटाने के लिए, उनकी जो रिपीट होने की इफेक्ट हटाने के लिए उनके रिपीट, पहला एल रिपीट हो रहा है कितने बार? दो बार, तो फैक्टोरियल दो कर दो। फिर ए रिपीट हो रहा है चार बार, तो कितना कर दो? फैक्टोरियल चार। ऊपर नाइन पी नाइन का मतलब क्या होता है? फैक्टोरियल नाइन अपॉन फैक्टोरियल दो फैक्टोरियल चार। बोलो क्लियर? अभी इसमें कुछ पूछना है तो पूछो।
No sir.
चलो अब इसके बाद कहता है कि अगर सभी स्वरों को सम स्थानों पे भरा जाए तो बनने वाले अक्षरों की संख्या बताओ। चलो तो अपन देखते हैं। ये है इलाहाबाद, इलाहाबाद बोलते हैं, है था इलाहाबाद, अब नया नाम हो चुका है प्रयागराज। तो ये देखो भाई साहब, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो नौ की जगह है, बना लो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ की जगह है जिसमें सम जगह कौन सी है, ये देखो सम पे ये वाली आएगी, ये वाली आएगी, ये वाली आएगी, ये वाली आएगी, मतलब चार सम जगह है। और चार सम जगहों पर किनको भरना है, ए को, क्योंकि स्वर कौन है भैया, स्वर में अपने पास में चार ए है, ए ए ए ए, तो ये अपने पास में चार ए है, ठीक। तो यहाँ पे ए भर दिया, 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 ठीक है। तो चार जगहों में चार ए भर दिया। तो ए भरने के कितने तरीके हो गए, एक तरीके, क्योंकि ए तो फिक्स है, इन्हीं को भरना है, तो जो चीज़ फिक्स होती है उसके कितने तरीके होते हैं, एक तरीके। अब बाकी कितने जगह बच गए, एक दो तीन चार पाँच, तो बाकी जगह बच गई पाँच। और पाँच जगहों में किनको भरना है, पाँच लोगों को भरना है। किनको किनको भरना है, जो बच गए, क्योंकि टोटल नौ थे, नौ में से चार बच गए, स्वर हो गए, तो पाँच कितने बचे, व्यंजन। तो पाँच व्यंजन भजने के तरीके होंगे, कितने होंगे, पाँच, फाइव पी फाइव, एक तरीका गुणा फाइव पी फाइव। अब उन फाइव पी फाइव में एल जो है दो बार रिपीट हो रहा है, तो अपॉन में कितना आएगा, फैक्टोरियल टू, तो आंसर आएगा one into factorial five upon factorial two. बोलो अब क्लियर है?
Yes sir.
हम्म। चलिए अगला क्वेश्चन। अंग्रेजी वर्णमाला के पाँच स्वर और इक्कीस व्यंजन है। इस वर्णमाला के दो भिन्न स्वरों और दो विभिन्न व्यंजन वाले कितने शब्दों की रचना की जाती है? बहुत बढ़िया भाई, पाँच स्वर में से दो स्वर लेने हैं तो फाइव सी टू, और इक्कीस व्यंजन में से दो ठो व्यंजन लेने हैं तो इक्कीस सी टू, और टोटल क्या कर दो, दोनों का पहले गुणा कर दो, क्योंकि पाँच व्यंजन ले लिए और इक्कीस स्वर ले लिए, है ना, तो पाँच व्यंजन और इक्कीस स्वर, व्यंजन लेने के दो, सॉरी पाँच स्वर में से दो स्वर चुनने के तरीके कितने, दस, और व्यंजन चुनने के तरीके कितने, दो सौ दस, ठीक है ना। टोटल आपको कितने की शब्द रचना करनी है, दो इसके दो इसके, तो ये लो भाई साहब टोटल चार, एक दो तीन चार, ये हो गया। तो दो स्वर चुनने के तरीके दस, दो व्यंजन चुनने के तरीके दो सौ दस, तो स्वर चुनने के तरीके दस, व्यंजन चुनने के तरीके दो सौ दस।
ये हो गया इनटू स्वर चुन लिया, व्यंजन चुन लिया, मगर ये स्वर और व्यंजन अंदर कितने तरीकों से उछल कूद कर सकते हैं? चार जगह हैं, और चार जगह हैं, कितने लोग हैं? चार हैं, तो multiply by four P four, यानी कि दस गुणे दो सौ दस गुणे फैक्टोरियल फोर। गुड क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है, क्योंकि बच्चे सभी लोग इसमें क्या करेंगे, ये तो ले लेंगे दस गुणे दो सौ दस, मगर फैक्टोरियल फोर लगाना भूल जाएँगे, तो आंसर इसका होगा फैक्टोरियल फोर मल्टीप्लाई करिए। बोलिए क्लियर है सभी को ना?
Yes sir.
Okay, next question देखिए, ये टू एन पी एन की वैल्यू निकालनी है, तो टू एन पी एन ये मैंने क्लास में करवाया था क्वेश्चन, है ना, तो इसको आप लोग दोबारा कर लीजिएगा खुद से, ये मैं करवा चुका हूँ इसलिए यहाँ दोबारा नहीं करवाऊंगा। आगे देखते हैं। हाँ, आपको यदि लगे कि इस पर डाउट है तो मेरे से फिर कभी पूछ लीजिएगा, अगली क्लास में पूछ लीजिएगा। पांच पुरुषों चार महिलाओं को एक पंक्ति में बैठाला जाता है, महिलाएं सम स्थानों पर बैठती हैं, इस प्रकार कितने विन्यास बनाए जा सकते हैं? देखो भाई, टोटल पांच पुरुष चार महिलाएं मतलब नौ लोग हैं। देखो एक दो तीन, हाँ जी सर बोलिए।
Hello. Uh, good evening, Lokesh sir.
Good evening sir.
Uh, I am Uma Shankar Saini. I am entered in your class.
Yes sir, मैं देख लिया।
Okay. I am attending uh, your class also.
Okay okay sir, sir so so does hmm
I am I am watching here, but I am watching here. Uh, only some students are available, uh, and 48 students are enrolled. I think in your class. Why they are not joining your class?
sir, I I have given public link in that group, so uh, as my duty I invited them all, but uh, it is their choice whether they want to join or not. So I have done my duty, and some of the students who are present here, definitely they want to learn, so they are learning. My responsibility is towards them who are presented in the class. For rest, uh, those who are not in the class, I can't do nothing. But uh, after then this lecture will be available in YouTube platform, so maybe they can attain this lecture afterwards.
Oh, but I think uh, all of the students have to join. This is a very fruitful uh, lecture, and uh, these times examination are also uh, coming very soon.
Yes. Hmm. Hmm.
That's why all the students have to attend their lectures.
Yes, yes. I also believe this, that all, all every students should have to join these lectures.
Mm, I'm also encourage them.
Yes, sir.
Next class I will encourage them. Uh, you have to join uh, your classes.
So personally, I want to ask you one question, sir. Uh, uh, does these classes uh, looking or uh, you feel very uh, interactive or not?
Very Very attractive.
Yes, interactive means student uh, are able to clear their doubts if they want.
Because yes, yes, of course. Uh, you are giving very fruitful uh, information uh, with tricky method. I think I'm watching.
Yes.
I have never attended after 10th math classes, but uh, I'm seeing that something is new in your presentation.
Hmm. Hmm. Yes.
That's a great thing.
Thank you, sir.
Uh, and I will encourage.
Yes.
Okay, may I uh, left now your class?
Sure, sure, sir, sure. I, I am thankful to you that you visited my class. Thank you, sir.
Okay.
So बच्चों क्वेश्चन नंबर 18, पाँच पुरुषों और चार महिलाओं को एक पंक्ति में बिठाया जाता है, महिलाएँ सम स्थानों पर बैठती हैं, तो टोटल देखिए पाँच प्लस चार कितने हो गए, नौ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ प्लेस हैं और महिलाओं को सम स्थानों पर बैठाया जाता है। तो देखो ये सम नंबर है, यहाँ पे फीमेल बैठ गई, फीमेल फीमेल फीमेल। तो बताओ कितने विन्यास बनाए जा सकते हैं भाई साहब? महिलाओं के लिए कितने स्थान है? चार। तो चार में से चार महिलाएँ बैठ गई, फोर पी फोर। पुरुषों के लिए कितने स्थान बचे? एक दो तीन चार पाँच। तो पुरुष कितने से बैठ गए? Five P five. Four P four बोले तो factorial four, five P five बोले तो फैक्टोरियल फाइव। तो answer factorial four into factorial five, ये आंसर आ जाएगा। क्लियर होना चाहिए सभी बच्चों को, कोई डाउट है तो प्लीज पूछिए। Done. Next question, question number 19, बावन पत्तों की गड्डी में से पाँच पत्तों की संचय निर्धारित कीजिए। यदि पाँच पत्तों के चयन में एक बादशाह है। लो भाई साहब, बावन पत्तों में से पाँच पत्ते खींचे गए हैं, ओके, और पाँच पत्तों के प्रत्येक चयन में से एक क्या है? बादशाह है, मतलब बादशाह खींचना ही है। तो टोटल पत्ते हैं बावन, बावन में से पाँच पत्ते तो खींचने हैं, मगर एक फिक्स कर दिया है क्या? किंग है। एक क्या है? किंग, और बाकी के चार बचे हुए हैं। तो आओ भाई कैसे खींचेंगे देखो, तो एक तो किंग लेना है और बाकी अदर हैं चार। तो देखो भाई साहब, आपको कुल मिलाकर के एक किंग खींचना है, तो टोटल कितने किंग होते हैं ताश में? फोर। तो चार पत्तों में से चार किंग में से एक किंग खींचने के तरीके कितने होंगे? फोर सी वन और मल्टीप्लाई बाई बाकी कितने पत्ते बचे? चार पत्ते। और चार पत्ते किसने खींचने हैं? किंग के अलावा। तो किंग के अलावा कितने पत्ते होते हैं? 48। तो 48 में से चार पत्ते खींचने के तरीके कितने हो गए? 48 सी फोर। तो आंसर कितना आएगा? Four C one multiply by forty eight C four. Okay, आपको एक पत्ता किंग का खींचना है और चार पत्ते अदर खींचने पड़ेंगे, तो आंसर आ जाएगा forty one, four C one multiply by forty eight C four. This is done, easy question. Now next question, किसी परीक्षा में बारह प्रश्न हैं जो क्रमशः पाँच तथा सात वाले दो खंडों में से विभक्त हैं। ठीक है भाई साहब, किसी पक्ष कक्षा में परीक्षा में बारह प्रश्न हैं। देखिए इसको कैसे हल करता हूँ। यहाँ पे टोटल बारह प्रश्न हैं और बारह प्रश्न जो हैं, पहला खंड है पाँच प्रश्नों का, दूसरा खंड है सात प्रश्नों का विभक्त है। खंड वन, खंड टू में एक विद्यार्थी को प्रत्येक खंड से न्यूनतम तीन प्रश्नों का चयन करना है, करते हुए कुल आठ खंडों को हल करना है। सर आठ प्रश्नों को हल करना है। आइए बनाते हैं कैसे। देखो भाई, न्यूनतम तीन, तो अगर पहले पेपर में से तीन करेगा, अगर पहले पेपर में से तीन क्वेश्चन लिया तो दूसरे में से कितना लेना पड़ेगा? पाँच, क्योंकि टोटल आठ बनाने हैं। तो तीन पहले में से तो दूसरे में पाँच। अगर पहले में चार ले लिया तो दूसरे में भी कितना लेना पड़ेगा? चार लेना पड़ेगा। और अगर पहले में पाँच ले लिया तो दूसरे में कितना लेना पड़ेगा? तीन क्वेश्चन लेना पड़ेगा। ठीक है ना। तो यहाँ पर हेलो, एक मिनट, डिस्कनेक्ट क्यों हो गया ये? तो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए कि पहले प्रश्न में से, पहला प्रश्न पत्र में से आपको बारह प्रश्न हैं, पहले में पाँच हैं, दूसरे में सात हैं, और आपको कम से कम तीन उठाना है। तो तीन पाँच की जोड़ी बनेगी, चार चार की बनेगी और पाँच तीन की बनेगी। तो अब इसको सॉल्व करते हैं हम। तो देखिए कैसे सॉल्व होगा ये। फर्स्ट पेज बनेगा five C three into seven C five, फिर five C four into seven C four, then five C five into seven C three. So इस तरीके से हमारे पास टोटल आंसर ही हो जाएंगे दो सौ दस, एक सौ पचहत्तर और पैंतीस, मतलब टोटल हो गया हमारे पास कितना, चार सौ बीस। तो इस तरीके से ये हमारी जो परीक्षा बोध दो हज़ार बाईस की है, इसको टोटल जो है हमने यहाँ पे कंप्लीट कर लिया है। एंड uh, इसके आपको सारे क्वेश्चंस लगा करके लेके आने हैं। ये पहला पार्ट हो गया। दूसरा पार्ट मैं जस्ट now शुरू कर रहा हूँ, दो मिनट वेट करें। चलिए दोस्तों, तो अब हम कर रहे हैं परीक्षा अध्ययन। इसके पहले हमने परीक्षा बोध कंप्लीट कर ली है। परीक्षा बोध में काफ़ी सारे अच्छे क्वेश्चन देखे हैं और उसके ऑब्जेक्टिव्स आप लोग करके लाइएगा। अब हम कर रहे हैं यहाँ पे स्टार्ट परीक्षा अध्ययन। ठीक है,
सर सर स्क्रीन नहीं दिख रही।
हाँ बेटा बोलिए।
स्क्रीन नहीं दिख रही है।
What? स्क्रीन अब दिख रही होगी आपको, देखिए
नहीं।
श्रद्धा एक बार लेफ्ट होके फिर से जुड़ जाइए, आपको स्क्रीन दिखने लगेगी। स्क्रीन डिस्प्ले हो रही है प्रॉपर।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन कह रहा है two four six eight equals to कितना होगा, टू की पावर एन। तो देखिए टू फोर सिक्स एट क्या बन जाएगा भाई आपके पास, जो टू फोर सिक्स एट है ये आपके पास में आएगा फैक्टोरियल टू एन। मतलब यदि इसको देखा जाए तो two four six eight up to dot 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 two n. आप यहाँ से टू की पावर, हर पॉइंट से टू कॉमन लेंगे तो कितना बाहर आएगा, टू की power n up to factorial n. तो आंसर कितना आ गया, टू की power n factorial n. This is next question है, आपको प्रूफ करना है कि one upon minus factorial r equals to zero. तो N P R equal to होता है कितना, one upon factorial n minus r, n upon factorial n minus r. अब आप जानते हैं कि यदि आप यहाँ पे ज़ीरो पी आर कर दें, ओके, यदि आप यहाँ पे ज़ीरो पी आर कर देते हैं तो ज़ीरो पी आर करने पर देखिए कितना आ जाता है। तो zero P R, zero P R मतलब ज़ीरो चीज़ों से कोई आर चीज़ें सेलेक्ट करना। तो थ्योरेटिकली ज़ीरो पी आर की वैल्यू कितनी होती है, ज़ीरो होती है। तो zero P R equal to कितना हो जाएगा, zero upon zero minus r. Zero P R is equal to हो जाएगा zero upon zero minus r. So factorial zero upon minus r equal to zero, और फैक्टोरियल जीरो की वैल्यू कितनी होती है, वन। तो one upon minus r equal to कितना हो जाएगा यहाँ पे, ज़ीरो। तो ये भी प्रूफ हो गया। और अच्छा क्वेश्चन है ये कि वन अपॉन माइनस आर की वैल्यू क्या होती है। So it is said to be good question. Next question देखते हैं। अगले क्वेश्चन में आपको प्रूफ करना है कि one upon factorial four plus one upon factorial five plus one upon factorial six equal to one upon factorial six. तो देखिए यहाँ पे आपको सबको सिक्स फॉर्म में लेके आना है। तो क्या करना पड़ेगा, इसमें छः का गुणा कर दो और इसमें छः और पाँच का गुणा कर दीजिए, ठीक है। तो आपके पास कितना आंसर आ जाएगा, थर्टी सेवन अपॉन सिक्स। इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए। सो ये भी इजी क्वेश्चन है, thirty seven by six. Next question, एक दो तीन चार पाँच से बनने वाली कितनी संख्याएँ बनेंगी जबकि एक कोई अंक एक से ज़्यादा बार ना आए, ठीक है ना। चार अंकों की कितनी संख्याएँ बनेंगी जिससे कि कोई अंक एक से अधिक बार ना आए। तो चार अंकों की संख्याएँ बनानी है, ये लीजिए, तो बना लीजिए एक दो तीन चार। टोटल आपके पास पाँच अंक हैं, तो पाँच अंक में पहली जगह में कितने दावेदार आएंगे, पाँच, दूसरे में चार, तीसरे में तीन और इसमें कितने, दो। तो आंसर टोटल कितना आ जाएगा, पाँच गुणे चार गुणे तीन गुणे दो, मतलब आंसर कितना हो गया एक सौ बीस। बच्चों कहीं पे भी प्रॉब्लम हो रही है रोक के पूछना आपका काम है, ठीक है। मेरी स्पीड इतनी ही रहेगी, आपको रोकना है जहां पे समझ में नहीं आ रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जीरो दो तीन चार आठ और नौ से सौ और एक हज़ार के बीच बनने वाली कितनी संख्याएं हो सकती है। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए आपके पास टोटल डिजिट कितने हैं, जीरो दो तीन चार आठ नौ और सौ से लेके एक हज़ार, मतलब आपके पास टोटल तीन अंकों की संख्याएं बनेंगी।
एक, दो, तीन। अब यहाँ पर कितने अंक आ सकते हैं? यहाँ पर आपके पास कितने अंक आ सकते हैं? देखिए, ये क्वेश्चन हालाँकि हमारा हो चुका अभी हमने परीक्षा बोध में ये क्वेश्चन किया था तो वही तरीका है। यहाँ पे ज़ीरो को छोड़ करके यहाँ पे आ सकते हैं पाँच अंक, यहाँ भी पाँच अंक और यहाँ पे कितने? चार अंक तो पाँच गुणे पाँच, पच्चीस गुणे चार मतलब कितना? सौ। तो ये भी हो चुका हमारा। नेक्स्ट, तीन हज़ार से लेके चार हज़ार के बीच पाँच से विभाज्य कितनी संख्याएँ बनाई जा सकती हैं? और ये अंक दिए गए कितने? तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ अंक की अंकों की पुनरावृत्ति ना हो। तो तीन हज़ार से चार हज़ार के बीच में जो संख्याएँ होंगी वो चार अंकों की होंगी। ये लो जी। और पहला अंक क्या होगा? तीन। आप देख लो, तीन हज़ार से चार हज़ार के बीच में पहला अंक तीन होता है। और पाँच से विभाज्य, तो पाँच से विभाज्य के लिए यहाँ पर क्या होना चाहिए? इकाई का अंक पाँच होना चाहिए, शून्य होना चाहिए, मगर यहाँ पर पाँच उपलब्ध है तो ये भी फिक्स हो गया। अब बचे दो जगह, दो अंक। तो दो अंक के लिए अपन का तीन यूज हो गया, पाँच यूज होगा। अब यहाँ पर कितने बचे? एक, दो, तीन, चार। तो यहाँ पे आप चार अंक इस्तेमाल कर सकते हो, यहाँ पे आप तीन अंक इस्तेमाल कर सकते हो। तो कितनी चॉइस हुई? पहले के लिए एक चॉइस, अंत के लिए भी एक चॉइस, और बीच के लिए चार गुणे तीन मतलब कितना? बारह। तो आंसर कितने होंगे? बारह। नेक्स्ट बोलिए, ऊपर वाला क्लियर है? क्वेश्चन नंबर सिक्स में कोई डाउट है क्या किसी को?
No sir.
Next question number seven, छह अंक एक दो तीन चार पाँच छः की सहायता से एक हज़ार से कम कितनी विभिन्न संख्याएँ बनाई जा सकती हैं जबकि किसी भी संख्या में पुनरावृत्ति ना हो? लो, एक हज़ार से कम, तो एक हज़ार से कम जो होगा कितनी संख्याएँ होंगी? एक हज़ार से कम कितनी विभिन्न संख्याएँ बनाई जा सकती? तो भैया एक हज़ार से कम जो होती है एक अंक की संख्या और दो अंक की संख्या और तीन अंक की संख्या। तो एक अंक की संख्या के लिए कितने दावेदार? छः दावेदार। दो अंक की संख्या के लिए यहाँ पर छः, यहाँ पर पाँच दावेदार, और तीन अंक की संख्या के लिए छः दावेदार, पाँच दावेदार और तीन दावेदार। तो कितना हो गया आंसर? पहले के लिए छः, फिर तीस, फिर एक सौ बीस, तो आंसर कितना हो जाएगा टोटल एक सौ छप्पन। हाँ, ये हो गया जी। चलिए नेक्स्ट देखिए, अब मैंने आपको दो टास्क दे दिए हैं, एक मैंने आपको परीक्षा बोध दे दी है और एक मैंने आपको परीक्षा अध्ययन दे दी है, ठीक है ना। तो आपको कल जो है, कल आपको परीक्षा बोध और परीक्षा अध्ययन जो है पूरी लगा करके रखनी है। कल अपन नेक्स्ट क्लास जो करेंगे इसमें पूरी परीक्षा बोध और परीक्षा अध्ययन डिस्कस करेंगे, और जो क्वेश्चन आपसे नहीं बनेंगे उनको ही अपन लेंगे। आज के लिए क्लास को यहीं पर अपन एंड करते हैं, और कल जो है, कल इस क्लास में मैं पूरा का पूरा केवल आपसे परीक्षा बोध और परीक्षा अध्ययन के क्वेश्चन करवाऊंगा। आज के लिए थैंक यू, धन्यवाद।